नमस्कार, मैं हूं सच्चिदानंद वशिष्ठ। सज्जनों, Kanya Rashi के लिए ये 2023 से लेकर 2030 सात वर्ष शनि आपको क्या-क्या देने वाले हैं। अब देने के अंदर बहुत सी बातें हैं, लाभ भी हो सकता है, कष्ट भी हो सकता है, परेशानी भी हो सकती है। सात वर्ष एक जैसे नहीं होते। तो यहाँ 17 जनवरी 2023 के अंदर जो शनि थे ये कुंभ राशि के अंदर आए थे और कुंभ राशि आपके छठे स्थान के अंदर पड़ती है। तो छठे स्थान के अंदर शनि अपने घर के अंदर गए, तो समझिए कि शत्रुओं का तो छुटकारा मिल गया, शत्रुओं से छुटकारा, लंबे पुराने जो भी कोई रोग चले आ रहे हैं उनसे भी छुटकारा, कोई कर्जे हैं उनमें भी आपको बहुत कुछ राहत मिलने वाली है। लेकिन ध्यान रखिएगा, ये केवल एक शनि का परिणाम दे रहा हूँ, शनि का फल बता रहा हूँ। ग्रह नौ होते हैं और कुंडली के अंदर भाव बारह होते हैं, इसलिए उनमें भिन्न भिन्न भावों के अंदर और भिन्न भिन्न ग्रहों के कारण से भिन्न भिन्न परिणाम जो हैं हमारे जीवन के अंदर। फिर दशा, महादशा, अंतर्दशा, प्रत्यंतर दशा, योगिनी दशा, यानी कितनी प्रकार की दशाओं को देखना पड़ता है। तो उसके लिए तो आपको जन्मपत्री दिखा करके ही जानकारी प्राप्त होगी। लेकिन जो सामान्यतः शनि का जो गोचर है वो मैं आपको सात वर्ष के लिए बता रहा हूँ। तो ये ढाई वर्ष आपके लिए बहुत ही अच्छे, सुंदर और सुखद परिणाम देने वाले हैं। सत्रह जून को शनि सत्रह जून 2023 के अंदर ये वक्री होंगे। तो वक्री होंगे तो जो जैसे परिणाम हो रहे थे, अब वैसे अगर शुभ ग्रह है तो वो और शुभ हो जाता है वक्री होकर के। तो यहाँ पर अब ये अपना जितना भी जो कार्य है वो तीव्र गति से करेंगे। अर्थात आपका 30 मार्च 2025 तक शनि जो हैं ये आपके कुंभ राशि में ही चलते रहेंगे और बहुत कुछ अच्छा परिणाम ये आपको देंगे। लेकिन एक बात का ध्यान रखें, यहाँ पर बैठे हुए शनि, उनकी दसम दृष्टि आपके तृतीय स्थान के ऊपर जा रही है। भाइयों के साथ बना के रखना, किसी भी प्रकार का कोई विवाद हो तो उसको टालने का प्रयास करना, ये जो है जरूर इसके अंदर शनि के अंदर प्राप्त होगा। 30 मार्च 2025 में शनि जो है मीन राशि में चले जाएंगे। मीन राशि आपका सप्तम स्थान है।
पत्नी का भी स्थान है, कारोबार का भी स्थान है और साझेदार का स्थान है। तो वहाँ जब ये आ जाएंगे तो इनकी सीधी दृष्टि आपके लग्न के ऊपर, आपकी राशि के ऊपर पड़ेगी। तो थोड़े जिद्दी आलसी ये आपको बना सकते हैं, तो अपने आलस्य को त्यागें, वरना आगे जो उन्नति के मार्ग हैं वो आपके रुक जाएंगे। 12 जुलाई 2025 के अंदर शनि वहीं पर जो है वक्री होंगे। तो वक्री ग्रह जैसा पहले चल रहा होता है उससे विपरीत फल देने वाले हो जाते हैं, अर्थात जो काम बन रहे थे वो अब रुकने लग जाएंगे, बिगड़ने लग जाएंगे। और ये स्थिति जो है इनकी चलेगी 27 नवंबर 2025 तक, वहाँ पर जाकर के ये मार्गी होंगे। 27 जुलाई 2026 के अंदर फिर ये वक्री होंगे और इसके पश्चात वक्री होकर के 4 जून 2027 के अंदर ये मेष राशि के अंदर जो है ये पहुंच जाएंगे, मार्गी होकर के पहुंच जाएंगे। तो मेष राशि में जब ये पहुंचेंगे तो वहां पर आपको शनि की ढैया प्रारंभ हो जाती है। तो शनि की ढैया प्राय अच्छी नहीं होती और अष्टम स्थान की ढैया तो बहुत ही कष्टकारी होती है, चाहे वो स्वास्थ्य के लिए है, धन के लिए है, कुटुंब के लिए है, पैसे के लिए है। तो ये स्थिति जो है वहाँ पर चलेगी और 9 अगस्त 2027 के अंदर शनि वहाँ से वक्री हो जाएंगे। वक्री होकर के जो परेशानियाँ इन्होंने देना प्रारंभ कर दिया था वो परेशानियाँ रुक जाएंगी, स्थिर हो जाएंगी, या उनमें कुछ ना कुछ निवारण जो है आपको प्राप्त होने लग जाएगा। 18 अक्टूबर 2028 के अंदर शनि वक्री होकर के वापिस मीन राशि के अंदर आ जाएंगे और मीन राशि के अंदर आएंगे तो ढैया वाला जो परिणाम था उनसे आप बच जाएंगे। तो मीन राशि में आकर के फिर 24 फरवरी 2028 के अंदर फिर ये मेष राशि में प्रवेश कर जाएंगे। तो मेष राशि पुनः आपकी जो है ढैया आपको प्रारंभ हो जाएगी और ये ढैया वहाँ पर हुई तो कष्ट परेशानियों के साथ साथ बहुत ही आर्थिक क्षति भी आपको प्राप्त होगी। लेकिन इस सारे परिणामों से निकल करके और आप 17 अप्रैल 2030 के अंदर जब शनि आपके ये वृष राशि में पहुंच जाएंगे, भाग्य स्थान में पहुंच जाएंगे, तो ढैया से आप निकल जाएंगे, ढैया से निजात आपको मिल जाएगी। अब इस शनि के दुष्परिणामों से बचने के लिए देखिए, पहले ढाई साल बहुत बढ़िया रहे, दूसरे ढाई साल थोड़े मीडियम रहे, तीसरे ढाई साल कष्टकारी रहे। तो कष्टकारी समय के अंदर वैसे तो शनि की सदा ही आराधना करनी चाहिए, हनुमान जी की उपासना करनी चाहिए, वाल्मीकि सुंदरकांड या रामचरितमानस के अंतर्गत जो सप्तम सोपान है सुंदरकांड का, वो जो है आप पाठ करें। अगर उतना भी आप ना कर सकें तो आपको चाहिए कि सात हनुमान चालीसा के पाठ नित्य प्रति करके और शनि के दुष्परिणामों से आप बच सकते हैं। बाकी जानकारी के लिए ये नंबर यहाँ पर दिए हुए हैं, इन नंबरों पर संपर्क करके कार्यालय से अपॉइंटमेंट लेकर के कार्यालय की सेवाएं हैं वो अर्पण करके और आपको जो भी कष्ट है, परेशानी है, चाहे वो जीवन संबंधी है, भाग्य संबंधी है और ज़मीन संबंधी या जो है आपके वास्तु संबंधी कोई भी जानकारी आपको चाहिए तो वो आप प्राप्त करके लाभ उठा सकते हैं। नमस्कार।